साल 2020 का दूसरा चंद्र ग्रहण शुक्रवार को लगने जा रहा है। जून में ही 21 तारीख को सूर्य ग्रहण भी लगेगा। खास बात यह है कि ये दोनों ही ग्रहण भारत में दिखाई देंगे। ये उपछाया चंद्र ग्रहण होगा, जिसकी शुरुआत 5 जून की रात 11:16 से हो जाएगी और इसकी समाप्ति 6 जून को 2:32 पर होगी। ग्रहण रात 12:54 पर अपने अधिकतम प्रभाव में हो सकता है। उपछाया चंद्र ग्रहण बहुत अधिक प्रभावशाली नहीं होता है। इस दौरान सूतक काल भी मान्य नहीं होता है। ग्रहण एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका के लोग देख पाएंगे। हालांकि ये उपछाया चंद्र ग्रहण होने के कारण सामान्य चांद और ग्रहण में अंतर कर पाना मुश्किल होगा। ग्रहण के समय चंद्रमा के आकार में कोई परिवर्तन नहीं होगा, बल्कि इसकी छवि कुछ मलिन हो जाएगी, यानी चांद इस दौरान मटमैला सा दिखाई देगा। चंद्र ग्रहण एक खगोलीय घटना है जो तब घटित होती है जब चंद्रमा पृथ्वी के ठीक पीछे उसकी प्रच्छाया में आ जाता है। ऐसा तभी हो सकता है जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा एक क्रम में लगभग एक सीध रेखा में स्थित रहें। तो वहीं उपछाया चंद्र ग्रहण तब लगता है जब पृथ्वी की परिक्रमा करने के दौरान चंद्रमा पेनुम्ब्रा से होकर गुजरता है। ये पृथ्वी की छाया का बाहरी भाग होता है। इस दौरान चंद्रमा सामान्य से थोड़ा गहरा दिखाई देता है। इस साल दो और चंद्र ग्रहण लगेंगे। वे 5 जुलाई और 30 नवंबर को होंगे। इससे पहले इस साल 10 जनवरी को भी चंद्र ग्रहण लगा था। Bureau report, DNX TV, Raipur.